नमस्कार, Education Aapke Dwar चैनल में आपका स्वागत है। आज हम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित Nehru Report kya tha, नेहरू रिपोर्ट से आप क्या समझते हैं आदि प्रश्नों के उत्तर इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। साइमन कमीशन के विरोध प्रदर्शन के पश्चात, साइमन कमीशन क्या था, साइमन कमीशन का विरोध क्यों किया भारतीयों ने, इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है, आप चाहे तो उसे भी देख सकते हैं। तो साइमन कमीशन के विरोध प्रदर्शन के पश्चात भारत के सचिव लॉर्ड बर्कनहेड ने कांग्रेस के नेताओं को यह चुनौती दे डाली कि यदि वे विभिन्न संप्रदायों की आपसी सहमति से एक संविधान का मसौदा तैयार कर सके तो ब्रिटिश सरकार निश्चित ही उस पर सहानुभूतिपूर्ण ढंग से विचार कर सकती है। भारतीय नेताओं ने इस चुनौती को स्वीकार करते हुए 28 फरवरी 1928 ईस्वी में दिल्ली में एक सर्वदलीय सम्मेलन का आयोजन किया। इस सम्मेलन में मतभेद के कारण कोई निर्णय नहीं लिया जा सका। अगला सम्मेलन पुनः 19 मई 1928 ईस्वी को बंबई में हुआ। यहाँ पर पंडित मोतीलाल नेहरू के अध्यक्षता में भारतीय संविधान के मसौदे को तैयार करने हेतु एक 8 सदस्यीय समिति की नियुक्ति की गई। इस समिति के सदस्यों में तेज बहादुर संप्रभु, सर अली इमाम, मंगल सिंह, शोएब कुरैशी, जी आर प्रधान, सुभाष चंद्र बोस इत्यादि शामिल थे। इस समिति ने अगस्त 1928 ईस्वी में प्रस्तावित संविधान का प्रारूप प्रस्तुत किया। इसी प्रारूप को ही नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है। यदि साधारण यदि शब्दों में कहा जाए तो साइमन कमीशन के नियुक्ति के साथ ही भारत के सचिव लॉर्ड बर्कनहेड ने भारतीय नेताओं को यह चुनौती दी थी कि यदि वे विभिन्न संप्रदायों के सहमति से एक संविधान का निर्माण कर सके तो ब्रिटिश सरकार उस पर विचार करेगी, जिसके फलस्वरूप 28 फरवरी 1928 को मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में दिल्ली में एक सर्वदलीय समिति बनाई गई, जिसमें सर तेज बहादुर संप्रभु, सुभाष चंद्र बोस इत्यादि सदस्य सम्मिलित थे। इस समिति में भारत के भावी संविधान की रूपरेखा बनाई, जिसे 1928 ईस्वी में स्वीकार कर लिया गया। चूँकि यह रिपोर्ट पंडित मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में बनाया गया था, इसलिए इसे नेहरू रिपोर्ट के नाम से जाना जाता है। नेहरू रिपोर्ट की कुछ प्रमुख सिफारिशें भी थी, जो इस प्रकार है। भारत को तत्कालिक रूप से औपनिवेशिक स्वराज प्रदान किया जाए, प्रांतों में पूर्ण उत्तरदायी शासन की स्थापना की जाए। तीसरा, केंद्रीय सरकार पूर्ण रूप से उत्तरदायी हो, गवर्नर जनरल वैधानिक प्रमुख हो तथा संसदीय शासन प्रणाली हो। चौथा, संविधान संघीय व्यवस्था का हो इत्यादि उन्होंने सुझाव दिए थे। इसके अतिरिक्त इन्होंने कुछ अन्य बातों की भी सिफारिशें की थी, जैसे सब वयस्कों के लिए मताधिकार, महिलाओं के लिए समान अधिकार, यूनियन या संगठन बनाने की स्वतंत्रता और धर्म का हर प्रकार से राज्य से पृथक्करण इत्यादि महत्वपूर्ण सुझाव दिए थे। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। इस प्रकार के और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें। मैं इस प्रकार के और वीडियो लाता रहूँगा। मेरे चैनल से जुड़ने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, comment करें और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।